हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 03 का ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और ये MA History MHI 03 का फर्स्ट वीडियो होने वाला है। अभी तक मैंने इसके एक भी लेसन, एक भी वीडियो नहीं डाला है, ठीक है। इस ईयर में मैं पूरा syllabus सही से कवर करवाने वाला हूँ। Exam के कारण से ये वीडियो मुझे लेकर आना पड़ रहा है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात क्या करने वाले हैं, तो इस वीडियो के अंदर में हम MHI 03 के ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करेंगे, रफली हम उसको पढ़ेंगे और साथ साथ देखेंगे क्वेश्चन किस तरह के बनते हैं, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, हमारा जो टॉपिक बनता है यहाँ पर प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन परंपरा, मतलब जो स्टार्टिंग का जो प्राचीन भारतीय था, पर प्राचीन भारत था, उस समय उसका इतिहास किस प्रकार से लिखा जाता था और अलग-अलग इतिहासकारों का क्या दृष्टिकोण था, उसके बारे में हम बात करेंगे। देखो, जब भी हम इतिहास लेखन के बारे में बात करते हैं ना, तो जितने व्यक्ति, देखो जितने व्यक्ति उतनी मुंह होती है, ठीक है, उतनी तरह की बातें हमें सुनने के लिए मिलती है और ये हमारी सोसाइटी में भी एप्लीकेबल होता है, ये रूल हर जगह एप्लीकेबल होता है। तो यहाँ पर एक इतिहासकार आते हैं जिसका नाम है अलबरूनी, ठीक है, अल बरूनी बरूनी अलबरूनी ने क्या कहा कि भाई जो भारतीय इतिहास लेखन कला है, जो अभिन्न थे उनको पता नहीं था इतिहास लेखन के बारे में, जो भारतीय लोग थे उनको इतिहास लेखन के बारे में पता नहीं था। उनकी बुक थी तहकीक हिंद, तहकीक हिंद करके एक बुक उन्होंने लिखी, जिसके अंदर में उन्होंने बोला कि भारतीय इतिहास लेखन का जो तिथि क्रम है, मतलब जो डेट वाइज हम लिखते हैं, ठीक है, पूरा क्रमबद्ध लिखते हैं, वो उस तरह की चीज़ें कहीं देखने के लिए मिल, नहीं मिलती है। भारतीय लोग क्या थे, इतिहास के प्रति उदासीन थे, उनको उन सब चीज़ों के बारे में नहीं पता था। और अगर हम किसी से क्वेश्चंस पूछते हैं, ठीक है, इतिहास के बारे में, तो वो क्या कहते हैं कि पूछे जाने पे कहानी गढ़ा करते थे भारतीय लोग, ये उन्होंने अलबरूनी ने बताया। बट क्या ये रियलिटी है? नहीं है। कैसे? क्योंकि भारतीय, जब आप भारत के इतिहास को पढ़ते हो तो आपको क्या मिलते हैं, चार वेद मिलते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अर्थवेद, ठीक है, जो पूरे पूरे ब्रह्मांड का ना मतलब लेखा जोखा सारा उस वेद में लिखा हुआ है। और भारत के अगर आप थोड़ा सा और डीपली पढ़ोगे तो मनुस्मृति, ठीक है, जिसके अंदर हर चीज़ का रूल रेगुलेशन के बारे में डिटेल में लिखा हुआ है। यज्ञवल्लभ करके एक पुस्तक थी, ठीक है, जो ग्रंथ था पूरा यज्ञवल्लभ, जिसमें यज्ञ की विधि किस प्रकार से होती है, कौन कौन से क्या चीज़ें होती है, क्या करना चाहिए, ठीक है, किस तरह से राजनीति, बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर में विस्तृत तौर पे बताया गया था, ठीक है। हम ये प्राचीन भारत इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं। रामायण हो गया हमारा, महाभारत हो गया, ठीक है, बौद्ध ग्रंथ हो गया, जैन ग्रंथ हो गया, ठीक है, बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य, ये जो जितने भी हैं ये भारत के इतिहास को प्रदर्शित करते हैं। अब पर यहाँ पे क्वेश्चन ये बनकर आता है कि अलबरूनी ने ऐसा क्यों कहा, यही हमें इस आंसर में बताना है, ठीक है। ये नहीं बताना अलबरूनी ने क्यों कहा, मतलब यहाँ पे हमें ये बताना है कि प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन की परंपरा किस तरह से रही है, किस लेखक ने क्या बोला है और रियलिटी क्या है, ये हमें यहाँ पे दिखाना है। क्वेश्चन इस तरह से बनकर आएगा, प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन की परंपरा को बताओ या उसकी विवेचना करो, आलोचना करो, इस तरह से लिखा हुआ आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है ना दोस्तों, कि अगर हमें किसी के बारे में नहीं पता तो हम उसके बारे में जो पता होता है वो बता देते हैं, ठीक है, या फिर हमें जो दिख रहा होता है ना हमारी साइड से वो हम एज्यूम करके बता देते हैं, ठीक है। जैसे अब देखो एक एग्जांपल देता हूँ, कंट्रोवर्शियल एग्जांपल है। जैसे हम कहते हैं इस, जितने भी आतंकवादी होते हैं मुस्लिम होते हैं, तो क्या सारे मुस्लिम आतंकवादी हैं? नहीं कह सकते हम उसको, ठीक है। तो पर ये जो हमें दिख रहा होता है ना कि यार जितने भी पकड़ रहे हैं वो मुस्लिम निकल रहे हैं, तो हम क्या सबको थोड़ा ना टारगेट करने लगेंगे। बहुत सारे अच्छे हैं, मतलब बहुत सारे क्या नाइन्टी नाइन एट पॉइंट परसेंट जो है ना अच्छे ही हैं, कुछ जो दो चार होते हैं ना वो गंदे करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो उस तरह से सोसाइटी गंदी होती है और यहाँ पे भी सेम यही चीज़ें लॉजिक यहाँ पे वर्क करता है, ठीक है। अगला हम पॉइंट के बारे में बात करते हैं। अगला जो आता है हमारा मुगल शासक के दौरान, मुगल शासन के दौरान में भारतीय इतिहास लेखन या फिर सल्तनत काल के दौरान में इतिहास लेखन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ पे। अब देखो दोनों क्वेश्चन जो इसमें ना दो क्वेश्चन है, एक तो मुगल काल, मुगल शासन के दौरान में और सल्तनत काल के दौरान में। यहाँ पे मुगल शासन में सिर्फ मुगलों के बारे में पूछ रहा है, सल्तनत काल में पूरा जो वो एम्पायर था ना, पूरा सल्तनत जो चलता रहा दिल्ली से जो लीड किया गया उसके बारे में पूछा, चाहे खिलजी हो चाहे कोई भी हो, ठीक है, सबके बारे में यहाँ पे पूछ रहा है। तो हम मुगल कालीन इतिहास के लेखन के बारे में जब बात करते हैं तो इसका भी जो इसकी जानकारी हमें मिलती है कहाँ से मिलती है, तो सरकारी दस्तावेजों के थ्रू, ठीक है, जो मुगल इतिहासकालीन जो सरकारी दस्तावेज थे, जो ग्रंथ थे, उनके थ्रू हमें मिलता है। या फिर 1526 में लोदी वंश के जो शासक थे इब्राहिम लोदी, ठीक है, मतलब 1526 के अंदर में इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल वंश की स्थापना की गई थी। किसने करी थी? तो बाबर ने करी थी 1526 में। 1526 में इब्राहिम लोदी को हराकर और बाबर ने उसकी मुगल वंश की स्थापना करी। जिसके बाद ना तुजक ए बाबरी, तुजक ए बाबरी या फिर बाबरनामा लिखा गया, ठीक है, जो तुर्की लैंग्वेज में लिखा गया था और उसके अंदर में मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें बताई गई, ठीक है। और ये बाबर भी खुद भी एक लेखक भी था, ठीक है, बाबर एक खुद भी एक लेखक था जिसमें भारतीयों को विश्वासघाती बताया गया था, ठीक है, भारतीयों को विश्वासघाती बताया गया था। नॉर्मली क्या होता था ना, जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल आपको मैंने अपॉइंट किया है, पैसे दे रहा हूँ कि आप मेरे बारे में लिखो, ठीक है, तो अगर मैं पैसे दे रहा हूं तो आपको मेरी अच्छाई ही लिखनी पड़ेगी, जो बुराई है उसको भी अच्छाई के तौर पे ही बताना पड़ेगा, वो आप उसकी बुराई नहीं बता सकते। जैसे आप देखोगे किम जोंग उन जो अभी नॉर्थ कोरिया का जो तानाशाह है बहुत बड़ा, ठीक है, तो वो उसको देखोगे तो वो क्या करता है, वो कई सारी डॉक्यूमेंट्री अपनी निकालता है। उस डॉक्यूमेंट्री में अपने आप को इतना बड़ा विजन दिखाता है कि ये मेरा लक्ष्य है, मैं इस तरह का चीज़ें हूँ, मेरी कंट्री ऐसी है, बट पूरी दुनिया के सामने वो कैसा है आपको ही पता है, सबको पता है, उसको भी पता है, बट वो दिखाता क्या है वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये देखा गया। तो बाबरनामा में या फिर तुजक ए बाबरी के अंदर में क्या बताया गया कि जो भारतीय शासक है वो क्या है, विश्वासघाती हैं और उन्हें बाबर ने उन्हें धोखा, जबकि रियलिटी ये था कि बाबर ही उन्हें धोखा दे रहा था, उनके साथ गठबंधन गठबंधन करता था, फिर उनको मार दिया जाता था, ठीक है, उनकी सत्ता को हथिया लिया जाता था, इस तरह से धोखा दिया गया।
अकबर के शासनकाल की जानकारी के लिए तारीख़ अल्फ़ी करके लिखा गया, तारीख़ अल्फ़ी लिखा गया जो अब्दुल फजल ने लिखा था, या फिर अकबरनामा लिखा गया, ठीक है, वो भी अब्दुल फजल के द्वारा लिखा गया था। आईने अकबरी लिखी गई, ठीक है, जिसमें अकबर काल के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो इसी तरह से और आप इसको डीपली पढ़ोगे तो आपको अच्छा सा आंसर मिल जाएगा। सल्तनत काल के बारे में हम यहाँ पे बात करें तो जो भी सल्तनत में बैठा, दिल्ली सल्तनत को रूल किया, चाहे खिलजी हो, मोहम्मद गोरी हो, जो भी आए ना, मतलब पूरा जो इन्विजन होता गया, उन सभी के बारे में जो जो हमें इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है वो आप बताओगे, ठीक है। दोनों क्वेश्चन को मैंने ऐड करके एक मिनट डाला है, बट दोनों अलग अलग पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे तीसरा पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है आज के दृष्टिकोण से, स्त्रीवादी इतिहास लेखन। स्त्रीवादी इतिहास लेखन क्या होता है? अब देखो, इसको स्त्रीवादी भी बोलते हैं, नारीवादी भी बोलते हैं, महिलावादी भी बोलते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कंफ्यूजन मत होना कि भैया स्त्रीवादी था, सर ने स्त्रीवादी बोला, यहाँ पे महिलावादी आ गया, तो तीनों का मतलब एक ही होता है। तो वैदिक काल से ही हम ये देखते हैं कि हिंदू जो नारीत्व है उनको गौरव राष्ट्रवादी का सम्मान के तौर पे देखा जाता है, भाई नारी है शेरा वाली, जैसे आपने देखा होगा ना अपने हिंदू धर्म में कि नारी का क्या सम्मान के तौर पे देखा जाता है। बट जो किताबों में, इतिहासों में जो प्रदर्शित किया गया, मतलब रियलिटी कुछ और है, पर दिखाया क्या गया कि हिंदू नारी एक आर्य है, ठीक है। आर्य, आर्य को क्या माना जाता था? विदेश से आए हुए, ठीक है। तो हिंदू नारी को आर्य के तौर पे माना गया, जो राजा के शासक जो उस तरह से बैठते हैं उस हिसाब से रानी के तौर पे, या फिर दासी के तौर पे दिखाया गया कि वो दासी है, उनको दासी के समान माना गया। तो मतलब यहाँ पे नारियों को ना दासी के समान के तौर पे ट्रीट किया गया। यहाँ पे लिंग भेद बहुत ज़्यादा नजर आता है। आपको राजाओं के बारे में पढ़ने के लिए बहुत मिलेगा, अकबरनामा में अकबर के बारे में पढ़ रहे हो, बाबरनामा में बाबर के बारे में पढ़ रहे हो, ठीक है, इसके बारे में पढ़ रहे हो, उसके बारे में पढ़ रहे हो, पर कहीं भी रानियों का जिक्र नहीं मिलता है ज़्यादातर, ठीक है। 98% ना रानियों का जिक्र नहीं है, तो वहाँ पे लिंग भेद का बहुत बड़ा रोल प्ले होता है, ठीक है। पुरुषवादी पूर्वाग्रह, जो लोग होते थे ना, जो इतिहासकार होते थे लिखने वाले, वो ज़्यादातर उनका झुकाव जो होता था पुरुषों की तरफ रहता था, जिसके कारण से वो पुरुषवादी पूर्वाग्रह रहते थे। पहले से ही मेंटेलिटी बना के चलते थे, माइंडसेट रहता था कि भैया मुझे यही लिखना है, ठीक है। तो ये भी एक रीज़न दिख जाता है, ठीक है। नारीवादी इतिहासकार जो थे सामने से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। प्रॉब्लम किस तरह की चीज़ें फेस कर रहे थे कि भाई उनके पास लिखने का सोर्स नहीं था। अगर वो कोई लिख भी रहा था ना तो उसके ऊपर में दबाव होता था कि आप ऐसे कैसे लिख सकते हो, ठीक है। बाबर की जो बीवी थी या फिर अकबर की बीवी थी, उसको आप, आप, आपको पता है क्या अकबर की बीवी का नाम क्या था, ठीक है। आपने अगर जी न्यूज़ पे, जी जो जी टीवी पे अगर सीरियल देख लिया होगा तो आपको याद भी होगा, अदरवाइज आपको ये भी याद नहीं होगा अकबर की बीवी का नाम क्या था, ठीक है। चलिए आप बताइए कमेंट करके अकबर की बीवी का नाम क्या था, ठीक है। यहाँ पे हम चौथे क्वेश्चन पे आते हैं, भारत के इतिहास लेखन में संप्रदायवादी दृष्टिकोण। अब संप्रदायवादी क्या होता है, मतलब यहाँ पे क्या होता है, जहां पे हम संप्रदायों के बारे में बात करते हैं, धर्म जाति को लेकर आ जाते हैं, उसको हम संप्रदायवादी दृष्टिकोण की बात करते हैं। तो भारतीय इतिहास लेखन में हिंदू मुस्लिम का संघर्ष को दिखाया जाता है। अब देखो, जो लोग होते हैं ना, जिसको जैसा दिख रहा होता है वो लिखता है। अब जो बाहर से आई, ज़्यादातर हमारे जो भारत का इतिहास है ना, वो हमारे भारतीयों ने नहीं लिखा, ठीक है, अंग्रेजों ने लिखा, यूरोपियन ने लिखा, ठीक है, यूनानियों ने लिखा, रोमन्स ने लिखा। तो वो उनके अनुसार जो दिख रहा था उन्होंने अपने आप को उसमें अच्छा बताया और हमें गंदा दिखाया यहाँ पे। तो यहाँ पर जो संप्रदायवादी इतिहास लेखर लेखककार हुए, उन्होंने क्या बताया कि जो भारत है, ठीक है, भारत के अंदर में भारत का क्या था कि हिंदू मुस्लिम, जो हिंदू हैं और मुस्लिम हैं वो एक दूसरे से क्या करते हैं, संघर्ष करते हैं। संघर्ष मतलब लड़ाई झगड़ा चल रहा है इनका, ठीक है, आपसी संघर्ष है। और संघर्ष का इतिहास रहा ये इन्होंने बताया। हिंदू मुस्लिम दो गुट में बटे हुए, गुट मतलब अलग अलग है, दोनों अलग अलग है, ठीक है। हिंदू मुस्लिम क्या है, सांस्कृतिक बिल्कुल भिन्न है, दोनों के अलग है, बिल्कुल एक्सेप्ट करते हैं हम इसको, ठीक है। परंपरा मतलब परंपरा ऊपर शुरुआत से ही ना वो क्या चल रहे हैं, शत्रु के तौर पर शत्रु का भाव रखते हैं, एक दूसरे से दुश्मनी का भाव रखते हैं, राजनीतिक स्तर पर एक दूसरे के विरोधी है, ये इतिहास में दिखाया गया। पर रियलिटी क्या है, we all very well know, ठीक है, क्या चीज़ है ये। तो यहाँ पे देखो मैंने एक पक्षी बताया कि ऐसा है। आप अगर इंडियन जो इतिहासकार हैं उनके बारे में पढ़ोगे ना, जब इस क्वेश्चन को स्टडी करते समय, तब आपको और आइडिया मिल जाएगा कि यहाँ पे क्या बताया था इंडियन ने, ठीक है। जितने भी बताए थे ये अंग्रेजी जो इतिहासकार थे उन्होंने ये बताया, उनके हिसाब से ये था। क्योंकि उनका ये रीज़न क्या था बताने का, ये रीज़न ये था कि उनका ना फूट डालो राज करो की नीति थी, फूट डालो शासन करो की नीति थी अंग्रेजों की। आपने बहुत बार पढ़ा होगा कि फूट डालो शासन करो की नीति। तो उसके कारण से अगर आप वो अच्छा बताएंगे कि यार हिंदू मुस्लिम सब भाई भाई हैं, ठीक है, हिंदू मुस्लिम का बहुत ज़्यादा एकता है, दोनों के अंदर में सांस्कृतिक तो डिफरेंस है, कल्चर तो डिफरेंस है, बट फिर भी दोनों एक साथ रह रहे होते हैं, ठीक है, तो सब एक जैसा नहीं हो जाता, सब आसान नहीं हो जाता उनके लिए, सब वो राज नहीं कर पाते कभी हमारे ऊपर 200 साल तक राज ही नहीं करते हमें बेवकूफ़ बनाकर। पर उन्होंने क्या किया, उन्होंने सीधा सिंपल सा अपनाया, भैया फूट डालो और शासन करो की नीति करो, जिसमें दोनों को आपस में लड़वाओ, दोनों अलग हो, तुम दोनों के अंदर में शत्रुता है, तुम शुरू से ऐसे ही करते हुए आ रहे हो, बट चीज़ें रियलिटी क्या है हम सभी अच्छे से जानते हैं, ठीक है। एक चीज़ और मैं बोलूँगा वो दोस्तों, यहाँ पे ना थोड़ा सा हटकर आपको, मैंने जैसे MA history first year का मैंने ऑलमोस्ट कवर करवाया है बहुत सारा, तो आप अगर फर्स्ट ईयर की हिस्ट्री पढ़ोगे ना तो थोड़ा सा बायस्ड दिखेगा, ठीक है, एक धर्म के प्रति, बट यहाँ पे जो MHI 03 है वहाँ पे काफ़ी हद तक रियलिटी को सामने लाने की कोशिश की जाती है। तो मैं इस वाली बुक को आपको ना बहुत अच्छे से बोलूँगा, आप अगर कर क्लियर भी कर लेते हो ना, खत्म भी हो जाता है एग्जाम खत्म होने के बाद भी ना, एक बार जरूर अच्छे से पढ़िएगा, बहुत सारी चीज़ें आपको जानकारी मिलेंगी, ठीक है, बहुत नॉलेजफुल बुक है ये आपके लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अगला पांचवा क्वेश्चन, किसानों और मजदूरों का इतिहास लेखन। किसानों और मजदूरों का इतिहास लेखन के बारे में हम बात करें तो लाल लाल बिहारी डे करके एक इतिहासकार रहे, लाल बिहारी डे करके, ठीक है, एक इतिहासकार रहे। उन्होंने 1874 में एक इंग्लिश में बुक लिखी, अपना संस्करण वो इंग्लिश में बुक लिखी जिसका नाम उन्होंने लिखा गोविंदा सामंत, ठीक है, गोविंदा सामंत करके उन्होंने लिखी। उसका संस्करण, नया संस्करण आया 1878 में, ठीक है, 1878 में, 1878 में संस्करण आया जिसका नाम क्या दिया गया, जिसका नाम दिया गया Bengal peasant life, peasant life, Bengal peasant life. इसके अंदर में किसानों की स्थिति, मजदूरों की स्थिति के बारे में पहली बार आवाज उठाया गया, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है, शुरू से जो किसानों की स्थिति है, मजदूरों की स्थिति है, उसको दबाया जाता है, ठीक है। आज के समय के में आप देखोगे जो बड़े बड़े राइटर है ना, वो किसी बड़े महान व्यक्ति के बारे में लिखना जानते, लिखना चाहते हैं, पर क्या कोई किसी जो गांव में बीहड़ में जाकर, एकदम बीहड़ जो एकदम निचले लेवल का जो किसान है, क्या उसका कोई लिखना चाहता है, उसके बारे में लिखना चाहता है कि उसकी लाइफ कैसे चल रही है? नहीं लिखना चाहता। रीज़न क्या है कि वो भाई फेम चाहता है, नेम चाहता है, वो नेम फेम वहाँ पे नहीं मिलने वाला ना, तो उस चीज़ों के लिए यहाँ पे दिखाया गया। तो पहले इतिहासकार के तौर पे देखा गया, ठीक है, पहले इतिहासकार लेखक के तौर पे देखा गया लाल बिहारी डे को, जिन्होंने गोविंदा सावंत करके 1874 में एक अपनी इंग्लिश में बुक लिखी थी। फिर उसका नया संस्करण आया जिसका नाम लिखा गया था बंगाल पीजेंट लाइफ, ठीक है। फिर उसके बाद ब्रह्म ब्रह्म समाज के जो सुधारक रहे, ठीक है, ब्रह्म समाज के सुधारक कौन थे, ठीक है, मतलब उसी ब्रह्म ब्रह्म समाज के सुधारक एक नहीं थे, बहुत सारे लोग थे, तो उसमें सुधारक के एक सदस्य, ठीक है, शशिपाद बनर्जी, ठीक है, जो 1874 में भारतीय श्रमजीवी करके एक पुस्तक लिखते हैं, वो पुस्तक नहीं पत्रिका पत्रिका, ठीक है, एक न्यूज़पेपर जैसा छापते हैं। उसके बाद से बहुत सारी चेंजेस आती है जिसमें भारत के जो श्रमजीवी थे ना, जो श्रम करते थे, मेहनत करते थे, उसके बारे में उन्होंने जन जागृत किया, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है भारत के ऊपर में इसको लेकर, ठीक है, ये देखने के लिए मिलता है। 18वीं शताब्दी के अंदर में अंग्रेजी और फारसी दस्तावेजों के अंदर में भी इसका जिक्र मिलता है धीरे धीरे करके। अब देखो, पहले 1874 तक में ये तो चल ही रहा था, उसके बाद 18वीं शताब्दी में अंग्रेजी और दस, फारसी दस्तावेजों में भी इसका उल्लेख मिलना शुरू हुआ। फिर 1785 की अगर हम बात करें तो मुंगलियाई जो अधिकारी थे, मतलब मुगल के अधिकारी थे, ठीक है, उन्होंने कंपनी पर लिखा एक रिसला ए जिरात, ठीक है, मुगल के एक अधिकारी ने कंपनी के लिए एक लिखा, बुक लिखी जिसका नाम क्या लिख दिया उन्होंने, रिसाला ए जिरात, रिसाला ए जिरात, ठीक है, इस तरह का एक बुक नाम दिया। इसके अंदर में पूरा उन्होंने कृषि आख्यान के बारे में बताया, कृषि व्यवस्था के बारे में बताया, नहीं कि कृषि किस तरह से करते ये नहीं, कृषि करने वाले लोगों, उनकी मजदूर श्रम जीवन जो था ना उनका, उसके बारे में यहाँ पे उल्लेखित किया। तो इस तरह की चीजें देखने के लिए मिलती है जिसका इंपैक्ट आज के हम इतिहास पे देखते हैं। और जब भी इतिहासकार, जैसे मान लो आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो, आगे चल के पीएचडी करोगे, ठीक है, पीएचडी के लिए जाते हो, आपके नाम के आगे डॉक्टरेट की डिग्री जब लगेगी ना, तो आप इसको पढ़ोगे कि, कि जो मजदूरों किसानों का इतिहास कैसे लिखा गया, तो इन सबको क्या बनाओगे आप, क्या बनाओगे, किसके आधार पे देखोगे, सोर्स के बेस पे देखोगे, और सोर्स के बेस पे आप इसको स्टडी करोगे, स्रोत के बेस पे। हिस्ट्री के अंदर में ना सोर्स जो होता है ना, सबसे मेन चीज होता है जो अभी हम आगे बात करेंगे, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो आपको ना अच्छी लग रही है ना तो कमेंट जरूर कर लें, ठीक है, और अपने जितने भी दोस्त हैं ना सबके साथ शेयर कर। देखो मैं ये वीडियो बनाने वाला नहीं था क्योंकि मैंने फर्स्ट ईयर ही सिर्फ पढ़ा रहा था, अभी सेकेंड ईयर के लिए मैंने सोचा था कि इस साल से स्टार्ट करूंगा, बट बहुत सारे बच्चों के ना बहुत कमेंट आ रहे थे, ठीक है, कि सर कर दो, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी, तो उसके बाद मैंने वापस से स्टार्ट किया है। तो आई होप सो आपको अच्छी लग रही होगी वीडियो, समझ में आ रहा होगा वीडियो को आप वैल्यूबल होगी आपके लिए। अगर वैल्यूबल है तो सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर जरूर कर ले चैनल को, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है दोस्तों और हम अच्छे से मेहनत कर पाते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट पे आते हैं, छठा पॉइंट, <clears throat> इतिहास लेखन के सामान्यीकरण की भूमिका। सामान्यीकरण मतलब क्या होता है? नॉर्मल, नॉर्मल भूमिका क्या थी, इसके बारे में बात करते हैं, सामान्यीकरण। ठीक है, जब हम कहते हैं कि किसी काल के अंदर में कालखंड का जो विभाजित करके अनेक समानताओं <clears throat> सॉरी, अगर मान लो आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो, उसका जो कालखंड है, एक कालखंड मतलब एक टाइम पीरियड, टाइम पीरियड मान लो 18वीं शताब्दी हो गया, 19वीं शताब्दी हो गया, एक टाइम पीरियड हो गया। कालखंड को विभाजित करते हैं, वर्ग में विभाजित के अलग अलग पार्ट में बांट दिए। पार्ट में बांटने के बाद जो उसकी खासियत है, जो उसकी समानता है, ठीक है, समानता है, जब हम उसकी स्टडी करते हैं ना तो उसको हम कहते हैं इतिहास लेखन के सामान्यीकरण। ठीक है, समझ में आता है? अगर किसी कालखंड को हम वर्ग में विभाजित करने के बाद जो उसकी खासियत, विशेषता, ठीक है, विषमताओं मतलब विभिन्नताएं जो अलग अलग होने उसकी, और समानता, विभिन्नता और समानता की जब हम बात करते हैं ना, दोनों को देखते हैं कि किस तरह से दोनों को हम एनालाइज करते हैं, तो हम उसको कहते हैं इतिहास लेखन में सामान्यीकरण। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन बनता है तो इस तरह से आप बता सकते हो। इसकी तीन श्रेणियां होती है सामान्यीकरण की। तीन श्रेणियां कौन कौन सी होती है? तो एक हो जाता है आपका निम्न, निम्न वाला, ठीक है, निम्न स्तरीय, ठीक है, निम्न स्तरीय सामान्यीकरण। फिर आ जाता है दूसरा मध्य स्तरीय सामान्यीकरण, और तीसरा आ जाता है व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण। ठीक है, तो तीन यहाँ पे स्तर बन जाते हैं। ठीक है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। <clears throat> एक एग्जाम्पल कैसे, अगर मान लो नॉर्मल एक एक व्यक्ति को आप ले जाओ, मान लो हड़प्पा के साइड पे ले गए, ठीक है, हड़प्पा जो आपका सिंध घाट, सिंधु घाटी की सब बताया है, वहाँ पे साइड पे ले गए। साइड पे ले जाने के बाद आपने ना एक बड़ा सा बर्तन दिखाया उसे, ठीक है, बर्तन दिखाया बड़ा सा कि भैया ये बर्तन है। अब वो देखा बंदे ने, नॉर्मल इंसान ने देखा तो बोला यार बड़ा सा बर्तन है, बस खत्म हो गया। पर अगर आप इतिहासकार हो और आपको क्या पता है, सामान्यीकरण पता है, जिसके अंदर में आप वर्ग में विभाजित करके उसके अच्छाई बुराई सबको चीज़ों को देखते हो, एनालाइज करके फिर उसके बाद आप कुछ बोलते हो, तो आप क्या बोलोगे, भाई ये तो बहुत बड़ा सा बर्तन है, इसके अंदर में ये क्या करते होंगे, अनाज अपने जरूरत से ज़्यादा इकट्ठा करते होंगे भाई, क्योंकि इतना ज़्यादा जरूरत ही नहीं पड़ती होगी, पर इतना बड़ा बर्तन क्यों है, जरूरत से ज़्यादा इकट्ठा करते होंगे, ये जरूरत से ज़्यादा यूज़ करते होंगे, या फिर वो जितना यूज़ होने के बाद जो बच गया बाकी उसका बीज के तौर पे खेती के लिए आगे उपयोग करते होंगे। हमने क्या किया लगाया, एक अनुमान लगाया, अनुमान के तौर पर, ठीक है, ये बताया, मतलब बाकियों से हटकर जो हमने बोला ना वो सामान्यीकरण दिखाता है कि हमने क्या एनालाइज किया, क्या हमें दिखा। वो अगर वो नॉर्मल नॉर्मल बता देता ना कि ये मतलब इतना बड़ा बर्तन है, तो खत्म हो जाता और रुचि नहीं बनता। ठीक है, जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं ना इतिहासकार, उनको रुचि नहीं बनता, उनका इंटरेस्ट नहीं आता, पर इस चीज़ से बताने से क्या बना, उनका इंटरेस्ट बना, रुचि आया, ठीक है, और वो चीज़ों के बारे में एक अवेयर हुए, एक नया आइडिया कॉन्सेप्ट उन्हें समझ में आया। तो कई बार इतिहासकार इस तरह की चीज़ें उपयोग करते हैं, ये यहाँ पे कहलाता है। जो ये आपका टोटल बुक है ना, जो MHI 03 जो है histography, ये इतनी अच्छी बुक है, इससे आप हिस्ट्री लिखना सीख सकते हो कि हिस्ट्री लिखा कैसे जाता है। ठीक है, अगर आप इसको बहुत अच्छे से स्टडी करते हो ना तो जो भी घटनाएं घटित हो रही है ना आपकी, उसको सही से एनालाइज करके लिख सकते हो, ठीक है। अगर मान लो कभी इवन मास मीडिया कम्युनिकेशन की कोर्स भी करते हो ना, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है ये वाला पूरा कॉन्सेप्ट। रीज़न क्या है कि आपको जब पता होगा तब आप बताओगे ना किसी चीज़ के बारे में, अगर रिपोर्टिंग करने के लिए गए हो, आप बता रहे हो कि ये है ऐसा, तो आप वहाँ पे इसके यूज़ करके बता सकते हो, ठीक है। अगला जाते हैं दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारा सातवां, यूनानी रोमन इतिहास लेखन। यूनानी रोमन इतिहास लेखन की बात करोगे तो अंग्रेजी में जो हिस्ट्री, हिस्ट्री जो वर्ड है, जो हम हिस्ट्री इतिहास बोलते हैं, ठीक है, इंग्लिश के अंदर में हिस्ट्री शब्द, हिस्ट्री बोला जाता है हिस्ट्री इतिहास को, और यूनानी में हिस्टोरिया कहा जाता है, ठीक है। यूनानी में हिस्ट्री को क्या कहा जाता है, हिस्टोरिया। हिस्टोरिया का मतलब क्या होता है, पूछताछ या जांच पड़ताल, ठीक है। और इतिहास का जो जनक के तौर पर, हिस्ट्री के जो जनक है, फादर ऑफ हिस्ट्री जो जिनको माना जाता है, यूनानी इतिहासकार थे हेरोडस करके, ठीक है, उनको इतिहास का जनक माना जाता है। क्या नाम था उनका, हेरोडोडस, डोटस, ठीक है, इस तरह से इनका नाम था हेरोडोटस, ठीक है। तो ये इतिहासकार के जन्म जनक माने जाते हैं। इनकी एक हेरोडोटस की बुक थी हेरोटिका, ठीक है, हेरो हेरोटिका। हेरोटिका के अंदर में विभिन्न देशों के संबंधों के बारे में इनको जानकारी दी, भारत और फ्रांस के संबंधों के बारे में जानकारी दी, ठीक है। तो ये इतिहासकार के जनक, इतिहास के जनक के तौर पे देखे गए, ठीक है। और रोमन इतिहास के बारे में बात करें तो लीबी एक इतिहासकार के तौर पे देखा गया। उन्होंने बहुत सारी पुस्तकें लिखी, एक सौ बयालीस से ज़्यादा पुस्तकें संकलित की गई हैं जो भारतीय इतिहास के बारे में और अलग अलग इतिहासों के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो इस तरह से आप रोमन और यूनानी इतिहास के बारे में आप बता सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। आठवां हमारा जो पॉइंट आ जाता है उत्तर आधुनिकतावादी दृष्टिकोण। उत्तर आधुनिकतावादी दृष्टिकोण के यहाँ पे दो पॉइंट्स आते हैं, दो मतलब वर्ड बनते हैं, इसको आपको थोड़ा सा ध्यान से करना है, ठीक है। मैं एक बार रफ कर लेता हूँ जिससे आपको मैं सही से समझा सकूँ, क्योंकि ये बहुत पेचीदा पॉइंट है, ठीक है। जब मैं खुद पढ़ रहा था ना तो कई बार एग्जाम में गलतियां हुई हैं इस पॉइंट्स के ऊपर में नंबर कटते हैं, ठीक है। इवन समझाता हूँ ना मैं जब कई बार तो वो कंफ्यूज हो जाता हूँ कि यार ये वाला यही था ना, ठीक है। तो इसलिए आप उसको सही से समझना, ठीक है। देखो उत्तर आधुनिकतावाद दृष्टिकोण, आप ये वर्ड है ना उत्तर आधुनिकतावाद, इसको ध्यान से रट लो। अगर ये वर्ड आ जाता है उत्तर आधुनिकता, यहाँ पे वाद हट गया, ये वाद जो है ना हट गया, उत्तर आधुनिकता आ गया या फिर उत्तर आधुनिकतावाद आ गया, दोनों का ना जो वर्ड है एक दूसरे का पर्यायवाची है, मतलब दोनों सेम है वर्ड, उत्तर आधुनिकता या उत्तर आधुनिकतावाद सेम है, बट जो दोनों का मतलब है ना वो अलग है। समझ में आ रहा है? अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्तर आधुनिकता क्या है, उत्तर आधुनिकता क्या है, उत्तर आधुनिकता दृष्टिकोण क्या है, तो उसका मतलब अलग बनता है। और ये मतलब पूछा जाता है कि उत्तर आधुनिकतावाद दृष्टिकोण क्या है, तो उसका मतलब अलग बनता है। पर दोनों वर्ड एक दूसरे के पर्यायवाची है। सोचने वाली बात है ना, कंफ्यूज होते हैं इसमें बहुत ज्यादा।
और अभी तक शायद आपको ने इसको ध्यान भी नहीं दिया होगा। तो इसका मतलब क्या है, देखो उत्तर आधुनिकता वाद को हटाने के बाद, जो हमारा क्वेश्चन में वाद लगा था ना, वाद को हटाने के बाद उत्तर आधुनिकता है, उसका मतलब बनता है कि समकालीन विकसित समाजों के अस्तित्व की सामाजिक स्थितियों और इनके समाजों की अर्थव्यवस्था का चित्रण उत्तर आधुनिकता कहलाता है। मतलब समाज की स्थिति किस प्रकार की है, समाज की अर्थव्यवस्था की स्थिति किस प्रकार की है, ठीक है, समाज के अस्तित्व की स्थिति किस प्रकार की है, इसके बारे में हम जब चित्रण करते हैं ना, जब उसको बताते हैं, तब वो क्या कहलाता है, उत्तर आधुनिकता कहलाता है। पर हमारा क्वेश्चन क्या बन रहा है, उत्तर आधुनिकतावाद बन रहा है। वाद वाले में क्या होता है कि जब ये चीजें हो गई, मान लो आपने सामाजिक दृष्टिकोण के बारे में बता दिया, सामाजिक स्थितियों के बारे में बता दिया, समाज के अस्तित्व के बारे में बता दिया, समाज की अर्थव्यवस्था के बारे में बता दिया, इसका चित्रण कर दिया, तो चित्रण करने से पूर्व, ठीक है, या चित्रण मतलब चित्रण करने के बाद में या चित्रण करते समय बीच में जो विचारधारा उत्पन्न होती है ना, हम उसे उत्तर आधुनिकतावाद कहते हैं। ठीक है, जो आधुनिकतावाद के दर्शन के बाद, जो आधुनिकतावाद है ना, ये आधुनिकतावाद का दर्शन आपने मतलब उसका दृष्टिकोण आपके माइंड में आया, उसके बाद में जो थॉट्स प्रोसेस स्टार्ट होता है ना, वो उत्तर आधुनिकतावाद कहलाता है। ठीक है, समझ में आता है। उसके बीच में या फिर उसके बाद में जो स्टार्ट होता है उसको हम उत्तर आधुनिकतावाद कहते हैं। प्रमुख जो विचारक के तौर पे थे, मैं यहाँ पे दो बता देता हूँ, कई सारे विचारक आपके बुक में मेंशन किए गए हैं, मिशेल फूफो और जैक देरिदा। ठीक है, मिशेल फूफो और जैक देरिदा करके ये दो विचारक हैं, दृष्टि मतलब दार्शनिक हैं, ठीक है, फिलोसफर हैं, जिनके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। ठीक है, आप जब इसको मेंशन करोगे ना तो इन दोनों के बारे में भी आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, उत्तर आधुनिकता वाले वाले पार्ट में। ठीक है, अगले हम अगला क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, पॉइंट्स के ऊपर में, नोवा पश्चिमी मध्यकालीन इतिहास लेखन। ठीक है, पश्चिमी मध्यकालीन इतिहास लेखन क्या है और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में इतिहास लेखन क्या है, यहाँ पे दो अलग अलग क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, अब पश्चिमी मध्यकालीन इतिहास लेखन के बारे में हम बात करें तो पश्चिम मतलब क्या, जो पश्चिम की जो कंट्रियां थी उसके द्वारा इतिहास लेखन किस प्रकार से लिखा गया, तो वहां के जो कंट्रियां थी उन्होंने क्या किया, बाइबल को क्रमबद्ध करने का, इतिहासकार कंट्रियां नहीं, कंट्रियां नहीं, इतिहासकार जो थे पश्चिमी इतिहासकार, उन्होंने क्या किया, बाइबल को क्रमबद्ध किया। सबसे पहले बाइबल उनकी पवित्र ग्रंथ के तौर पर मानी जाती है, जैसे हमारे यहाँ पर महाभारत है, गीता है, तो वहाँ पर बाइबल को पवित्र ग्रंथ माना गया। तो बाइबल को उन्होंने सबसे पहले क्रमबद्ध किया, बाइबल को इतिहास से जोड़ने की कोशिश करी कि ये वाला घटना ऐसे हुआ है तो इसको हमने ऐसे करना है, ठीक है, उसको जोड़ा, इतिहास से जोड़ा। ठीक है, उनके इतिहास के अंदर में सामंती, जमींदार और राजशाही का प्रभाव देखने के लिए मिलता है। सामंतवाद का, ठीक है, जमींदार का, राजशाही का जो है प्रभाव पड़ता है। ठीक है, ईसाई धर्म के बीच में सामंजस्य स्थापित, मतलब देखो इन्होंने इतिहासकारों ने क्या किया कि ईसाई और धर्मनिरपेक्ष, ईसाई और धर्मनिरपेक्ष जो पूरा ये टॉपिक है इसके बीच में उन्होंने सामंजस्य स्थापित करने की कोशिश करी है। ठीक है, इन्होंने कई सारे घटनाओं को दैवीय घटनाओं के तौर पे देखा, इन्होंने कई सारी घटनाओं को ईसा मसीह का ना हुक्म माना कि ये ईसा मसीह के द्वारा ही हुआ है, उनका बस कर्म है, उनके थ्रू चल रहा है, हमने कुछ नहीं किया भैया, ये उन्होंने दिखाया है। ठीक है, तो पश्चिमी मध्यकालीन ऐतिहासिक लेखन का मैं ये बता रहा हूँ। ठीक है, अब देखो यहाँ पे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इतिहास लेखन की अगर बात करूँ तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर। आपको क्वेश्चन ऑफ द वीडियो बताना है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर का डेट क्या है, ठीक है, what is the date of second world war, ठीक है, किस टाइम पीरियड के बीच में सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। अगर आपको आंसर पता है तो, नहीं पता है तो गूगल कीजिए, आपको आइडिया मिल जाएगा, क्योंकि पता होना चाहिए, क्योंकि आप जब सेकंड वर्ल्ड वॉर के वाला मान लो यही वाला क्वेश्चन आ गया ना, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इतिहास लेखन, तो आपको डेट मेंशन करना पड़ेगा और आपको कमेंट करके बताना है कि कमेंट में ओ सेकंड वर्ल्ड वॉर है क्या, ठीक है। अब देखो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इतिहास लेखन की बात करते हैं तो सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया, तो उसके बाद तो इतिहास लिखा गया ना, तो बहुत सारी चीज़ें जो उल्टा पुल्टा हुआ, मतलब जो तहस नहस बचा उसके ऊपर में लिखा गया, नई नई विचारधाराएं उत्पन्न हुई, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में विश्व के सामने में दो नई विचारधारा थी, कौन कौन सी, तो सामंतवाद और सामंतवाद कह रहा हूँ सॉरी, पूंजीवाद और कौन सी, समाजवाद या सामन साम्यवाद जो विचारधारा थी, वो दो विचारधारा थी, उसके आधार पर लिखना शुरू हुआ। और भी कई तरह के दृष्टिकोण आए, जैसे मार्क्सवादी था, कार्ल मार्क्स था, बहुत सारे जो मार्क्सवादी हो गया, ठीक है, और ये कम्युनिस्ट वाले हो गए, ठीक है, तो इनके अलग अलग विचारधाराएं थी ना, जो उस समय के हिसाब से जो सर्कमस्टेंस बने हुए थे उसके हिसाब से जो विचारधारा बन रही थी, जो इतिहास बन रहा था, उन्होंने उसको बयां किया, लिखा, ठीक है, तो वो इतिहास लेखन के अंदर में जिक्र होता है, ठीक है। जो वहाँ की बर्बादी थी, भारत की स्थिति क्या थी, अलग अलग देशों की स्थिति क्या थी सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, वो उन्होंने उसको यहाँ पे दिखाया, ठीक है, किसका कारण था, कौन जिम्मेदार था, इन सब चीज़ों को यहाँ पे मेंशन किया गया, ठीक है, समझ में आता है। अगला पॉइंट आ जाता है हमारा दसवां, मौखिक इतिहास, ठीक है। मौखिक इतिहास मतलब समझ में समझ बोल वर्ड से ही समझ में आ जाता है मौखिक इतिहास है क्या, जो सुनकर हमें समझ में आए उसको मौखिक कहते हैं, बोल कर हमने बोला, ठीक है, मैंने आपको बोलकर बता रहा हूँ ना, आप अगर मेरे बारे में किसी को बताओगे तो क्या बोलोगे, मौखिक इतिहास। विश्वजीत सर ने, दी वाले जो विश्वजीत सर है जो हिस्ट्री पढ़ाते हैं, ठीक है, उन्होंने ये बोल कर बताया, बोला, उनके मुंह से सुना, तो वो मौखिक इतिहास। कई सारी जो किस्से कहानियां हम सुनते हैं ना, ठीक है, किससे किसने ऐसा एक राजा था उसकी ऐसी हुआ ये हुआ, ठीक है, आपने देखने नहीं गए, ठीक है, पर आप उसके बारे में सुन रहे हो और आपको पता है, तो वो क्या कहलाता है, मौखिक इतिहास कहलाता है। हम विक्रम बेताल के बहुत सारे किस्से कहानियां सुनते हैं, तो क्या विक्रम बेताल असली में था या नहीं था ये तो मुझे आइडिया नहीं, मैं मतलब सच कहूँ तो, बट हम उसके किस्से कहानी सुनते हैं ना, तो हम उसके आधार पर बोलते हैं ना कि ऐसा था, ठीक है। आपने भांगड़ के किले के बारे में सुना होगा राजस्थान के अंदर में जो भूतिया किला है, ठीक है, हम उसके बारे में स्टोरी सुनते हैं, ठीक है, उसके बारे में कोई लिखित ग्रंथ नहीं है कि उसके वहाँ पे साक्ष्य नहीं है, प्रमाण नहीं है, पर हम उसके बारे में सुनते हैं, उसको हम बिलीव करते हैं, तो वो मौखिक इतिहास कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। ये एग्जाम्पल्स थे। मौखिक इतिहास को जो राकेनवादी जो विचारक थे, परंपरा वाले थे राकेनवादी, उन्होंने साफ तौर पर नकार दिया कि ये अस्वीकार किया उन्होंने कि ये चीज़ें गलत है। मौखिक जो है साक्ष्य का महत्व नहीं देता, साक्ष्य प्रमाण नहीं होता उसके पास में, उसका महत्व नहीं है। जॉन वनिस वनीशा करके ना एक विचार इतिहासकार आते हैं, जॉन वनीशा, ठीक है। जॉन वनीशा ने मौखिक इतिहासकार को, मौखिक इतिहास लेखन को माना, एक्सेप्ट किया उन्होंने, उसके पक्षधर थे वो। मुख्य धारा के जो इतिहासकार थे उन्होंने इसके विरोध में बातें बोली, ठीक है। और प्रत्यक्षवादी और अनुभववादी जो विचारक थे उन्होंने इसका विरोध किया। यहाँ पे जो दो वर्ड मैंने यूज किया ना, प्रत्यक्षवादी और अनुभववादी, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनता है, इसको भी मैंने पहले पॉइंट्स में इसमें शामिल किया था, बाद में मैंने हटा दिया था, बट आप उसको याद रख लेना, ठीक है। प्रत्यक्षवादी मतलब जो साक्षात कर, जो वहाँ पे देखा उन्होंने, दर्शन किया, प्रत्यक्ष रूप से उसको चीज़ों को फील किया, ठीक है, वो इतिहास का। जैसे मान लो गांधी जी को जब गोली मारी गई, ठीक है, ठीक है ना, तो राम गोडसे ने जब गांधी जी को गोली मारी, जो जो लोग उसको देख रहे थे, ठीक है, तो क्या थे, प्रत्यक्षवादी थे। और जिसने उस चीज़ को फील किया वो अनुभववादी था, जिसने अपने अनुभव विचार से बताया कि यार ये ऐसा था। तो प्रत्यक्षवादी और अनुभववादी यहाँ पे दो वर्ड आ जाते हैं। इसके ऊपर भी आप थोड़ा सा पढ़ लेना क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। जॉन वनीशा ने एक पुस्तक लिखी जिसमें ओरल ट्रेडिशन एज हिस्ट्री करके उन्होंने लिखी, जिसके अंदर में वो मौखिकवाद को बहुत ज़्यादा उन्होंने अप्रिसिएट किया, ठीक है। उन्होंने बोला ये सही है, अच्छा होना भी चाहिए, ठीक है। तो मौखिकवाद को, मौखिकवाद की जो पूरी आधार बनती है किससे, कहानियों के बेस पे बनती है, सुनी सुनाई बातों पे बनती है, ठीक है, समझ में आता है। अगले पॉइंट पे आते हैं हम ग्यारहवा। ग्यारहवा उपनिवेशवाद का इतिहास लेखन। उपनिवेशवाद का इतिहास लेखन क्या कहता है कि भाई उपनिवेशवाद, जैसे भारत के ऊपर में ब्रिटेन ने क्या किया, उपनिवेश कायम किया। आपको एक बुक है, स्पेक्ट्रम की एक बुक है भारत का इतिहास करके, ठीक है, एक स्पेक्ट्रम की बुक आती है, छोटी सी हिस्ट्री की बुक है, स्पेक्ट्रम का इतिहास, ठीक है, भारत का इतिहास करके। उसको अगर आप पढ़ोगे ना तो पहले दूसरे तीसरे जो तीन चैप्टर है ना उसके अंदर में उपनिवेशवाद का इतिहास लेखन ही आता है, जिसके अंदर में बताया जाता है कि जो किस तरह से जो लेखक थे ना वो बायस्ड थे किसी एक विचारधारा के प्रति, किसी एक समुदाय के प्रति। किस तरह से जो अंग्रेजी लेखक आए ना उन्होंने अपने आप को इतना बढ़ा चढ़ा कर बताया कि हमने भारत के लिए ये काम किया है, वो किया, जैसे रेलवे बनाया, ठीक है, तो रेलवे को उन्होंने इस तरह से दिखाया कि भैया रेल से आपको कितना बेनिफिट है, ये है वो है, ये ऐसा है, ये है, ये है, ऐसा करके। पर जो भारतीय इतिहासकार थे उन्होंने दूसरे तरीके से दिखाया कि भैया उन्होंने रेल बनाया तो क्या हमारे लिए बनाया, वो तो अपने धन निकासी के लिए बनाया कि यहाँ से क्या करेंगे, वो धन को ले जाएंगे बाहर निकाल कर। साथ साथ में क्या करेंगे, एक जगह से दूसरी जगह जो कनेक्टिविटी सिस्टम था उनका, जो सैनिक पहुंचने में जो टाइम लगता था वो कम करेंगे, टाइम को कम करेंगे, ठीक है। पुल बना रहे हैं तो पुल क्या हमारे लिए बना रहे हैं, नहीं भाई, वो पुल तो अपने लिए बना रहे हैं ना, जिससे उनको आने जाने में आसानी हो, ठीक है। तो अंग्रेजों का क्या कहना था कि भैया ये तो हम क्या अगर कल होकर मान लो चले भी जाते हैं तो ऐसे जाएंगे नहीं, कल होकर चले भी जाते हैं तो क्या हम इसको रेल को उठा के ले जाएंगे, पटरी को उखाड़ के ले जाएंगे, जो आपका संसद भवन बनाया है या कुछ और बनाया आपके यहाँ पे, उसको क्या हम उखाड़ के ले जाएंगे, यहीं रहेगा ना। तो इस तरीके से ये चीज़ें होती थी, ठीक है। तो वो अपने आप को हमेशा सही बताते थे और भारतीय इतिहासकार जो थे उसको डिफेंड करते थे, ठीक है। तो इस तरीके से इतिहास, उपनिवेशवाद इतिहास लेखन के अंदर में आ जाता है। जेम्स मिल 1806 से 1818 के बीच में कई सारी बुकें लिखती हैं, ठीक है, जिसमें से एक बुक होती है हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया करके, जिसके अंदर में भारत की सच्चाई के बारे में बताया जाता है। ईसाई धर्म की रोशनी का फैलाना, इस जो उप, मतलब ब्रिटेन के उप, मतलब भारतीय उपनिवेशवाद की अगर हम बात करें, ठीक है, या फिर किसी और के उपनिवेशवाद की बात करें, तो उन्होंने कई जगह पे जैसे ईसाई अगर धर्म के हम उपनिवेश बने, ठीक है, उसके मतलब हम उसके नीचे उनका गुलाम बने, तो उन्होंने कई जगह पे ये बताया कि हम क्या कर रहे हैं, ईसाई धर्म की रोशनी फैला रहे हैं आपके ऊपर, भाई ईसाई धर्म की रोशनी फैला रहे हैं। अगर आपको एक इसके ऊपर में अगर थोड़ा ज़्यादा जानना हो ना कि जो मैं बता रहा हूँ ईसाई धर्म की रोशनी फैला रहे हैं, अंधेरे से बाहर निकाल रहे हैं, ठीक है, हम ईसा मसीह के जो है चीज़ें, जो उनका मोटिव था उसको हम पूरे पूरा कर रहे हैं, ठीक है, इस कारण से आपको हमने गुलाम बनाया, आपको गुलाम थोड़ी ना बनाया, हम तो आपको शिक्षा दे रहे हैं, इतिहास आपको रोशनी प्रदान कर रहे हैं, ये इस तरह की चीज़ें बोलते थे वो, ठीक है। अगर आपको इसके बारे में जानना हो ना तो एक मूवी है वाइकिंग करके, ठीक है, उसको देखो भाई, बहुत अच्छी मूवी, ज़बरदस्त मूवी नहीं है, पूरी वेब सीरीज़ है, ठीक है, रॉक रैग्नारॉक के ऊपर में बहुत अच्छी है, मैंने पूरी देखी है, पाँच से सात सीज़न है। तो वो आप देखोगे तो आपको ये वाला जो टॉपिक है जो मैंने अभी बताया कि किस तरह से धर्म का यहाँ पे दिखाता है इनविजन, वो आपको समझ में आएगा, ठीक है। अगला टॉपिक आ जाता है हमारा भारतीय राष्ट्रवाद पर भारतीय मार्क्सवाद के इतिहासकार, ठीक है। अब भारतीय राष्ट्रवाद क्या होता है, राष्ट्रवाद होता है क्या, मतलब किसी के देश के प्रति किसी जाति समुदाय का एक विशेष महत्व होना, ठीक है, अपना भावना जागृत होना देश के प्रति, ठीक है, वो राष्ट्रवाद कहलाता है। भारतीय राष्ट्रवाद के जो मतलब इतिहासकार के तौर पे देखोगे ना, जो पहले तौर पे, तो रजनी पादम करके एक आती हैं जिन्होंने इंडिया टुडे, आज का इंडिया करके एक उन्होंने पुस्तक लिखी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है भारतीय राष्ट्रवाद को पढ़ने के लिए। वो मार्क्सवादी विचारधारा से प्रेरित थी, ठीक है, मार्क्सवादी उसमें इतिहास लेखन का शुरुआत वहाँ से हो जाता है। जो प्रथम बार मार्क्सवादी, भारतीय मार्क्सवादी इतिहास लेखन की शुरुआत होती है और रजनी पादम के द्वारा इंडिया टुडे में किया जाता है। इंडिया टुडे मतलब आज का इतिहास, इंडिया टुडे वाला ये नहीं कि जो न्यूज़ चलता है इंडिया टुडे, वो नहीं, उसकी बात नहीं कर रहा यहाँ पे। इंडिया टुडे मतलब आज का भारत, इसके ऊपर में लिखा उन्होंने। ए आर देसाई करके थे जिन्होंने social background of Indian nationalism के ऊपर में लिखा, जिसमें भारतीय राष्ट्रवाद के ऊपर में लिखा गया, जिसमें वो भी कहीं ना कहीं मार्क्सवादी इतिहासकार की शुरुआत करते हैं, इतिहास लेखन की शुरुआत करते हैं। भारतीय, जिसके अंदर में भारतीय जनसंघर्ष को दर्शाया गया, सतत विकास को दिखाया गया, ठीक है। जो अंग्रेज थे वो भी ना हमेशा अपने इतिहास में सतत विकास को मुद्दा बनाते थे, ठीक है। वहाँ पे मजदूर आंदोलन, आज़ादी के आंदोलन और भी कई तरह के आंदोलनों का शामिल किया गया, दिखाया गया कि किस तरह से भारतीय राष्ट्रवाद के अंदर में चीज़ें हुई। जब राष्ट्रवाद की भावना जागृत होती है ना तो हम बहुत जोर शोर से बढ़ते हैं। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कश्मीर फाइल, ठीक है, द कश्मीर फाइल करके एक मूवी अभी चल रही है, बहुत ज़्यादा ढाई सौ करोड़ ऑलमोस्ट कमा चुकी है, ब्लॉकबस्टर मूवी है, ठीक है, मैंने दो बार देख ली, आपने भी देखी होगी शायद, ठीक है। तो रीज़न क्या था देखने का, क्योंकि एक ना भावना जागृत हुई कि भैया हमारे कंट्री में ऐसा हो रखा है और हमें पता नहीं है। इवन मैं तो यार हिस्ट्री पढ़ाता हूँ, ठीक है, हिस्ट्री का ए, मतलब मेरे स्टूडेंट्स आते इतने सारे, ठीक है, मुझे बस एक रफली आइडिया था कि ऐसा हुआ है, कश्मीरी पंडित भाग कर आए, ऐसा हुआ, बट वो रियली किस तरह का जेनोसाइड था वो मुझे आइडिया नहीं था। मैंने मूवी देखा तब मुझे पता चला, फिर मैंने उसके ऊपर मैं दो तीन बुक्स पढ़ी, ठीक है, तो वो मुझे आइडिया मिला।
ठीक है, तो अब फिर जाके मुझे समझ में आया कि ये चीज़ें हुई हैं, ठीक है, तब ये चीज़ें होती हैं। तो मतलब क्या होता है, जब भावना जागृत होती है ना बहुत ज़्यादा प्रमोट होता है, लोग मतलब आगे बढ़ते हैं। तो उसी तरह से क्या हुआ, कश्मीर फाइल को लेकर ना बहुत सारे लोगों में भावना जागृत की गई, लोगों ने एक दूसरे से माउथ मतलब वर्ड ऑफ माउथ बन गया, ठीक है, मुंह लोगों के मुंह से मुंह तक आगे तक बात पहुंची और आगे ये जो मूवी है इतनी ज़्यादा फेमस हो गई, ठीक है। तो लोगों के अंदर में एक भावना जगी। आज जिस हॉल में क्या हुआ तो रो रहे थे लोग, बाकी सब भी रो रहे थे, ठीक है, तो ये क्या है, भावना जगी, जन जागृति हुई, ठीक है। उसी तरह से आप ना जैसे पुलवामा अटैक जो हुआ था उस समय भी देखोगे बहुत सारे टाइम पे तो भावना लोगों के अंदर में जगती थी। भारत छोड़ो आंदोलन, कई सारे के जो आंदोलन हुए तो उसमें भावना जगती थी लोगों के, ठीक है। अन्ना हजारे ने जो दिल्ली के अंदर में आंदोलन किया था तो लोग पता नहीं कहाँ कहाँ से आते थे। मैं उस समय आठवीं नौवीं में था, मैं पहुँचता था, पहुँच गया था वहाँ पे देखने के लिए, ठीक है। तो वो एक क्या था, लोगों के अंदर में भावना जग रही थी कि हाँ ये कुछ अच्छा कर रहा है, एकदम अंदर से ना फीलिंग आती थी, स्ट्रॉन्ग फीलिंग, ठीक है। तो वो ये चीज़ें दिखाता है, ठीक है, राष्ट्रवाद को, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे एक अगला पॉइंट आ जाता है तेरहवां, पहले रफ करते हैं थोड़ा सा, जनोमुखी और सूक्ष्म इतिहास को लेकर, ठीक है। अब जनोमुखी होता क्या है, जनोमुखी की अगर मैं बात करूं, ठीक है, जनोमुखी की मैं बात करूं तो <clears throat> मेरा कर जो रहा है, यस, जनोमुखी इतिहास, ठीक है। अब जनोमुखी की अगर हम बात करते हैं तो जनोमुखी का मतलब होता है आम लोगों के आधार पर आधार बनाकर लिखा गया इतिहास। जनोमुखी मतलब जो जन, मतलब जो आम लोगों का इतिहास लिखा जाना ना, आम लोगों को आधार बनाकर, आम मतलब क्या, जो मेरा आपका आम जो लोग है ना उनका आधार बनाकर जो इतिहास लिखा जाता है उसे जनोमुखी इतिहास लेखन कहते हैं। आप कोई भी हिस्ट्री की बुक पढ़ोगे ना उसमें किसी भी आम लोगों का जिक्र नहीं किया जाता है, ठीक है। उसमें किसका जिक्र किया जाता है, जो किंग है, जो बड़े बड़े अधिकारी हैं उनका जिक्र किया जाता है, ठीक है, छोटे का जिक्र नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे जब हम बात करते हैं ना अठारहवीं शताब्दी के अंदर में इसका जिक्र मतलब स्टार्टिंग हुआ जिसमें आम लोगों को आधार बनाकर इतिहास लिखा जाने लगा, ठीक है, तो वो जनोमुखी इतिहास लेखन कहलाया। सूक्ष्म इतिहास की अगर हम बात करते हैं जिसमें बारीकी से चीज़ों को हम स्टडी करते हैं, किससे कहानियों की बात करते हैं, मौखिक को आधार मानते हो, स्थानीय और मौखिक इतिहास को वो से संबंध रखते हैं सूक्ष्म इतिहास लेखन, ठीक है। तो ये पॉइंट यहाँ पे आ जाता है। अगला चौदहवां पॉइंट आ जाता है हमारा इतिहास लेखन के अनालवादी परंपरा। अनालवादी परंपरा क्या होता है, ये एक इंपॉर्टेंट है भाई। अनालवादी परंपरा मतलब एक अनालवादी परंपरा लिखा हुआ है या अनालवादी स्कूल लिखा है तो दोनों सेम ही होता है। इसकी स्थापना बीसवीं शताब्दी में हुई, अनालवादी परंपरा की या अनालवादी स्कूल की जो स्थापना थी कब हुई, तो बीसवीं शताब्दी में होती है, जिसके अंदर में इतिहास लेखन को महत्वपूर्ण घटनाओं में परिवर्तित किया। मतलब जो इतिहास लेखन के अंदर में ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कैसे, इसके जो मतलब इतिहासकार थे, अनालवादी परंपरा के जो सपोर्टर थे, जो लिखते थे इसके ऊपर में कौन कौन से थे, तो मार्क ब्लॉक, लूसिया फेब्रक, ठीक है, फर्नार्ड बेर्लोद करके ऐसे थे, ठीक है, जॉर्ज ड्यूबी, इस तरह के चार पांच जो इतिहासकार थे ये इन्होंने उसके ऊपर में लिखा। पूरे विश्व भर के अंदर में कई सारी चीज़ों के ऊपर में लिखना शुरू हुआ। उन्होंने किस किस चीज़ के ऊपर में लिखा, तो आर्थिक संरचना के ऊपर में, दीर्घकालीन विकास के ऊपर में, मनोवृत्ति इतिहास के ऊपर में, लघु इतिहास के ऊपर में, सांस्कृतिक इतिहास के ऊपर में जो परिवर्तन हो रहे थे ना, आज के समाज से इंपैक्ट हो रहे थे, उसके ऊपर में इन्होंने लिखना शुरू किया, जिसके कारण से इसको अनालवादी, बाकियों से हटकर लिखना शुरू किया। कई सारे इतिहास के अंदर में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले किया इन्होंने, ठीक है, तो उसके कारण से इनको अनालवादी इतिहास लेखन कहलाता है, ठीक है। अनालवादी स्कूल के नाम से भी आता है क्वेश्चन ये वाला, अनालवादी परंपरा के नाम से भी आता है, तो थोड़ा सा आपको याद रखना है। यहाँ पे पद, पद, पंद्रहवा क्वेश्चन पॉइंट आ जाता है हमारा, कारण और संबंध। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये स्टार्टिंग के चैप्टर का ही है, मैंने लास्ट में इसको लिया है, ठीक है। किसी घटना के घटित होने के बाद जो परिस्थितियां जिम्मेदार होती है ना, उसे हम कारण कहते हैं। कोई घटना घटित हुई तो उसका कोई कारण होगा ना। आज आप मेरी वीडियो को देख रहे हो, The e nub के पास आप आए हो, तो उसका कोई कारण होगा। मैं वीडियो बना रहा हूँ तो उसमें मेरा कोई कारण होगा। बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आए, उसके बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, मेरा कोई कारण है, आप देख रहे हो क्योंकि आपका Exam है, ठीक है। आपने चैनल को सब्सक्राइब किया, आपका मोटिव, आपका कारण है ना कि भाई आगे भी वीडियोस आएंगी तो उससे बेनिफिट मिलेगा, और रियली आएंगे तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, अपने सभी दोस्तों को शेयर भी करना, ठीक है, जिससे वो सब्सक्राइब करें, हमें मोटिवेशन मिले। जितना बढ़ते हैं ना उससे ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, फिर हम और इंक्रीज होते हैं और हम आगे मेहनत करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे का, कारण कार्य संबंध का मतलब क्या होता है कि किसी घटना को लेकर जो परिस्थितियां होती है ना, उसको जो जिम्मेदारी होती है, जिम्मेदार होता है, उसको हम कारण कहते हैं। मतलब कोई भी घटना घट रही है उसके अंदर में जो परिस्थितियां होती हैं, जो सर्कमस्टेंस होते हैं, वो जिम्मेदार होता है उस घटना के घटने के लिए। और बिना कारण के कोई घटना घटती नहीं है। और कार्य कारण के दो, एक सिक्के के दो पहलू हैं, ठीक है। कार्य कारण एक सिक्के के दो पहलू हैं। यहाँ पर कहता है कि कोई भी कारण, बिना कारण कोई कार्य होता ही नहीं है। आप कोई कार्य कर रहे हो, खाना खा रहे हो, कारण क्या है? भूख लगा है, ठीक है। आप घर से स्कूल जा रहे हो, कारण क्या है? आपको पढ़ना है। आप यूट्यूब पर आकर The e nub की वीडियो देख रहे हो, कारण क्या है? आपको MHI 03 clear करना है। आपने हमें सब्सक्राइब किया, कारण क्या है? कि आगे आने वाली वीडियो का अपडेट चाहिए। तो इस तरह से बिना कोई कारण कार्य घटित नहीं होता है, यहाँ पे ये बताया गया है, ठीक है। समझ गया, समझ में आ गया। ये मैंने ना आम भाषा में आपको समझाने की कोशिश करी है जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। पॉइंट्स अगर आपको समझ में आ गया ना, तो आप अगर स्टडी करोगे ना तो आप उसको जो लिखा है ना वो थोड़ा बहुत एडजस्ट करके समझ जाओगे और लिख के आ जाओगे, आंसर अच्छा नंबर मिल जाएगा। अगर आपको पॉइंट्स ही नहीं समझ में नहीं आया ना कि क्या है इसका मतलब, तो आप जितना मर्जी पढ़ लो, दस रात पंद्रह रात जग कर पढ़ लो, पूरा साल भर पढ़ लो, फिर भी आपको समझ में नहीं आने वाला। तो मेन मेरा मोटिव क्या होता है कि आपको आम देसी लैंग्वेज में, जो हमारा लैंग्वेज है उसके अंदर मैं समझाऊं, जिस तरह से मुझे समझ में आया उस तरह से मैंने आपको समझाया, ठीक है। और वो बेनिफिट लगता है मुझे, मेरे जो स्टूडेंट्स आते हैं घर पे भी मेरे पढ़ने के लिए, वो भी, उनका भी यही मानना है कि इस तरह से चीज़ें बेनिफिट्स होती हैं, ठीक है। तो सोलहवां पॉइंट आ जाता है हमारा लास्ट, भारतीय पुनर्जागरण। भारतीय पुनर्जागरण क्या होता है मतलब, ठीक है, भारतीय पुनर्जागरण का मतलब होता है कि भारत के जो लोग थे वो दोबारा से जन जागृति आना। किस चीज़ को लेकर जन जागृति आना? जो कुरीतियां थी, बुराइयां था, जो समाज के अंदर में अंधविश्वास था, ठीक है, समाज के अंदर में जो कुरीतियां बुराइयां फैली हुई थी, उसको लेकर जन जागृति आना। जैसे देखो सती प्रथा, सती प्रथा था, ठीक है, उसको लेकर जन जागृति आना, ठीक है, तो ये समाज के अंदर में बहुत ज़्यादा जन जागृति आई, उसका विरोध शुरू हुआ, तो वो पुनर्जागरण कहलाता है। समाज के अंदर में कई सारे धार्मिक बदलाव, वो पुनर्जागरण की शुरुआत करता है, ठीक है। आज के समय में तीन तलाक जैसे चीज़ें मुद्दे थे वो खत्म हुए, तो ये भी एक समाज की कुरीतियों के तौर पे देखा जाता है। अगर आप एक हिस्टोरिक से मतलब एक हिस्टोरियन से पूछोगे, इतिहासकार से पूछोगे, तो वो इसको भी कुरीतियाँ मानता है जो समाज के लिए बाधक बनती हैं, ठीक है। तो वो जहाँ पे लोगों के अंदर में जन जागृति आ जाती है उसे हम पुनर्जागरण कहते हैं। पुनर्जागरण के सबसे बड़े जो विचारक के तौर पर देखे जाते हैं दादा भाई नौरोजी, जस्टिन रानाडे, ठीक है, G B Joshi, R C Dutt, ये सब इतिहास सब पुनर्जा भारतीय पुनर्जागरण के इतिहासकार पे देखे जाते हैं। यहाँ पे एक वर्ड आ जाता है, ठीक है, इस बाल्टन करके, ठीक है, इस बाल्टन, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ना कई बार रिपीट होते हुए मुझे बुक्स में दिखी, उसके बाद मैंने लास्ट में इसको डाला है, ठीक है। इस सरबाल्टन का मतलब क्या होता है? निम्न वर्ग, ठीक है। अगर आपके क्वेश्चन पेपर में निम्न वर्ग लिखा जाए ना तो इसका मतलब है सबाल्टन, ठीक है, निम्न वर्ग सबाल्टन, ठीक है। सबाल्टन के जनक के तौर पर रंजीत गुहा, ठीक है, रंजीत रंजीत गुहा को माना जाता है सबाल्टन के जनक के तौर पर, निम्न वर्ग के जनक के तौर पर। यहाँ पे निम्न वर्ग को उन्होंने पैदा नहीं किया, पर उन्होंने जो उसके ऊपर इतिहास लिखना शुरू किया ना, जो मैंने शुरू से बता रहा हूँ ना कि गरीबों को छोड़ दिया जाता है हमेशा। जब भी किसी की बायोग्राफी लिखी जाती है ना तो अमीर की बायोग्राफी लिखी जाती है। आपने आपके गली में जो चाय वाला चाय बेचता है या जो आ, जो मतलब सब्जी वाला सब्जी लाता है, क्या उसके ऊपर में कोई बायोग्राफी लिखता है? नहीं लिखता। कोई उसके ऊपर मूवी बनाएगा? नहीं बनाएगा, ठीक है। तो हमेशा क्या होता है, अमीरों का, बड़े का जो एक फेम है ना, उसके ऊपर में हम चीज़ें अट्रैक्ट होती हैं, उसके ऊपर में भागते हैं लोग, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें, तो यहाँ पे ना जो रंजीत गुहा थे उन्होंने एक निम्न वर्ग के ऊपर में चीज़ें शुरुआत करी कि इस तरह से चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ों को भी ऐड करना किया जाना चाहिए, इसको लेकर यहाँ पे इतिहास लेखन में उन्होंने रोल प्ले किया, इसके कारण से इनको जाना जाता है, ठीक है, रंजीत गुहा। तो समझ में आता है दोस्तों। ये टोटल 16 पॉइंट्स थे जो MHI 03 का मैंने आपको टोटल करवाया है।